Brothers and sisters, north east में इतना काम हो रहा है, लेकिन यहाँ की कांग्रेस सरकार की वजह से मिजोरम इसका पूरा लाभ नहीं उठा पा रहा है। सच्चाई ये है कि यहाँ की कांग्रेस सरकार को आप सभी की जरा भी चिंता नहीं है। कांग्रेस विकास की नहीं, लटकाने, अटकाने और भटकाने के कल्चर वाली पार्टी है। इनके लिए भ्रष्टाचार ही राजनीति का आधार है। इसके कुछ उदाहरण मैं आपको देता हूं। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, करीब ढाई सौ करोड़ रुपए रिलीज भी किए जा चुके हैं, लेकिन यहां की कांग्रेस सरकार के कारनामे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आपके विकास के लिए दिए गए करीब सवा सौ करोड़ रुपए यहां की कांग्रेस सरकार ने खर्च ही नहीं किए। इतना ही नहीं, जो खर्च हुए उसका यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट, यानी पैसे कहां गए, कहां खर्चा किया, काम किया, क्या किया, इसका हिसाब भी ये कांग्रेस की मिजोरम की सरकार अभी तक दे नहीं पाई है। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, ये यहां की सरकार के काम करने का तरीका है। मुझे बताया गया है कि यहां पर राज्य सरकार जो ठेके देती है उसमें भी बड़े-बड़े खेल किए जाते हैं। जमकर के भाई भतीजावाद चलता है। आखिर कांग्रेस की सरकार आपके लिए चल रही है या कांग्रेस नेताओं के रिश्तेदारों के लिए चलती है? भाइयों बहनों, आज मिजोरम में स्थिति ये है कि केंद्र सरकार सहायता से चल रहे करीब 46 प्रोजेक्ट में से 28 प्रोजेक्ट तय समय से बहुत लेट चल रहे हैं। इसके अलावा नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल एनईसी योजना के तहत चल रहे छत्तीस, थर्टी सिक्स प्रोजेक्ट में से 20 प्रोजेक्ट तय समय से पीछे चल रहे हैं। कांग्रेस का यही वर्किंग कल्चर है जिसके चलते यहां इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थिति खराब है, सड़कें बेहाल है, जबकि बगल में मणिपुर, अरुणाचल और असम जैसे राज्यों में गांव हो या शहर, चमचमाती सड़कें आज बनने लगी है।